संपूर्ण ब्रह्मान के तीन परम्नियम है पहला है समय की गती, दूसरा है परवर्तन और तीसरा है म्रत्यो कोई परणाम जन्म लेगा या नहीं लेगा यह निश्चित नहीं है पर यदि कोई जीवित परणाम है तो उसकी म्रत्यो जरूर निश्चित है और विड़मना यह है कि जीवन का सबसे बड़ा दुख और सबसे बड़ा डर यही है म्रत्यो हमारे धर्म कहते हैं कि आत्मा कभी नहीं मरती वो सिर्फ एक सरीर को छोड़ कर दूसरे सरीर को ध्रणा करती है यानि शरीर नश्च्वर है पर आत्मा अमर है इस तत्य का हमारा विज्ञान भी समर्तन करता है कि ओर्जा ना तो कभी पैदा होती है ना ही मरती है वो बस एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में ट्रांस्पर हो सकती है जैसे इस बैटरी में मौझूद कैमिकल एनरजी का बल्ब की रोशनी के रूप में एलेक्टिकल एनरजी में ट्रांस्पर होना इससे संपूर भ्रमान की ओर्जा संतुरित रहती है उर्जा का यही कंसेप्ट हमारी आत्मा पर भी लागू होता है जिससे हमारे अंदर बहने वाली उर्जा एक फॉर्म यानि पिछले शरील को छोड़कर दूसरे शरील में ट्रांस्पॉर्म होती है जिसकी बगलत हर दिन लगबक तीन लाख नए नवजाद जीवन इस धर्टी पर अपनी आखें खोलते हैं लेकिन कई बार नए पैदा होते जीवन में उर्जा के ट्रांस्फॉर्मेशन के साथ साथ पिछले जीवन से जुड़ी चेतना का भी ट्रांस्फॉर्मेशन होता है जिससे पैदा हुए वेक्ति को पिसले जर्म से जुड़ी लगबक सभी घटनाएं याद रहती है जिसमें मुख्य है उसकी मरत्यू से पहले के अंतिमच्छान चेतना के इसी ट्रांस्फॉर्मेशन को कहा गया है रीबर्थ, रीकारनेशन या पुनरजन पर ऐसा होता क्यूं है कि रोज होते डेड़ लाख मरत्यू में से सिर्फ कुछ ही लोगों की चेतना का नई शरीर की रूप में नया जन्म होता है और बाकियों को पिछले जन्म से जुड़ी कोई याद याद नहीं रहती इसके साथ साथ ये कैसे त्या होता है कि चेतना कब, कहां और कौन सा शरीर धरन करेगी क्या है पुनरजन का संपूर्ण सत्य आईए पता करते हैं आज इस आदुनिक युग में हम उर्जा के किसी ना किसी रूप से अपने जीवन को आरामदाइग बनाते हैं जैसे पेट्रोलियम, केमिकल, अलेक्ट्रिकल एनरजी, इत्यादी लेकिन उर्जा के सभी रूपों को हमारे किसी जरूरत को पूरा करने के लिए उसे हमेशा किसी तीसरे परणाम की आवशकता रहती है यानि उर्जा सीधे ही किसी परणाम में नहीं बदल सकती जैसे एक ट्रक के रूप में पेट्रोलियम एनरजी का रूपां तरण या कनवर्जन कई टन माल को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए होता है तो दूसरी तरफ इसी पेट्रोलियम एनरजी का कनवर्जन ये कार तेज रफ़तार के लिए करती है यानि एनरजी का कनवर्जन किस परणाम के रूप में होगा यह उस परणाम में डाली गई जानकारियों पर नरबर करेगा जैसे बिजली से चलने वाले इन दो रिजल्स को देखिए जब भी हम बिजली का सुच चालू करेंगे एक परणाम रंगी चित्रों को दिखाएगा तो दूसरा गरम पानी घरेगा उर्जा का एक ही रूप है और उसका कनवर्जन अलग परणामों के रूप में हो रहा है तो संचिक्त रूप से हम यह कह सकते हैं कि उर्जा किसी परणाम में डाली गई जानकारियों या इन्फोमेशन के अनुसार उसे विसिस्ताय देती है जैसे इस टीवी में डाली गई जानकारियों का इस्तमाल करके उर्जा रंगी चित्रों को तयार करेगी तो वहीं इस गीजर में डाली गई जानकारियों से पानी गर्म करेगी यानि किनी खास जानकारियों का समुऊ यह तै करेगा कि उर्जा उसमें भैक कर उसका कौन सा भौतिक स्वरूप तैयार करेगी ठीक इसी प्रकार हम भी एक ऐसे ही परणाम है जिसके निरमाण के पीछे लाको जानकारियों का सम्मूँ है जो एक साथ जुड़कर हमारा भौतिक स्वरूप यानि हमारी शाररिक विशिस्थनाँ तयार करती है और फिर इन्ही जानकारियों के आधार पर उर्जा हमें हमारी चेतना और हमारी सभी शाररिक विसिस्तनाओं को जीवन के रूप में साकार करती है इस ब्रह्मान में या हमारी प्रत्वी पर नज़राने वाला पृतिक परणाम ऐसी ही लाखों जानकारियों का एक समू है जिसके पीछे लाखों वर्सों के करम विकास की कहानी है इन सभी परणामों में मौझू लाखों जानकारियों को एक जीवित परणाम या आफजाब किये जा सकने वाले परणामों में जो उर्जा भेती है वे दरासल है समय जो प्रतिक परणाम को जीवन की एक निश्चित गती देती है जिसे टाइम स्पीड और फे रिजल्ट कहते है आपने अक्सर मैसुस किया होगा कि आपके और आने वाले कल के बीच एक दिन की दूरी हमेशा रहती है आप चाकर भी इसे 22 या 26 गंटों का नहीं कर सकते इसका मुख्य कारण है कि आप समय की एक निश्चित गती पर हैं और इसी गती पर रहते हुए आप अपने चारों तरफ की दुनिया को अब्जब कर पाते हैं किसी परणाम के लिए समय की निश्चित गती होने का मुख्य कारण है उसे मिलने वाली उर्जा की इंटेंसिटी यानि तीवर्दा जो यह तै करती है कि कोई परणाम समय की किसी खास इकाई जिससे साल, महीना, दिन में कितनी उर्जा खर्च करेगा यह उर्जा जितनी अधिक होगी, उतनी ही उसके लिए समय की गती होगी इसे समझने के लिए इन दो बिजली से चलने वाले परणामों की उर्जा की खपत पर नजर डालिए इन दोनों परणामों को मिली विशेस्ताओं के अनुसार दोनों में उर्जा की खपत अलग अलग होगी जो कि क्रमश है इस प्रकार है जो बताता है कि एक घंटे में कितनी उर्जा इन्हें चलाई रखने के लिए पर्रयाप्त होगी ठीक इसी प्रकार पृत्य पड़दा में मौझूद अलग अलग वशेश्च्टा हैं उर्जा की खपत समय की किसी एक खास इकाई बिस्ध करती है जिसे किसी परणाम की स्पन साइकल कहते है यानि एक Espins Saikil किसी परणाम के द्वारा इस्तमाल की जाने वाली वह उर्जा है जो बताती है कि समय कि किसी एक बिंदू से, दूसरे बिंदू के बीच, जीवन के सफर को जारी रखने के लिए कोई परणाम कितनी उर्जा की खपत कर रहा है समय के इन दो बिंदों के बीच की दूरी एक सेकंड, एक मिनट, एक घंटा, एक दिन, एक हफ्ता या एक साल कुछ भी हो सकती है यह निर्वर करता है कि कोई परणाम कितनी जल्दी समय में आगे भड़ता है हम इनसानों के लिए इन दो बिंदों की दूरी को यदि समय की परवाशा दें, तो धरण के लिए हम मान सकते हैं एक दिन क्योंकि यही समय की वो सबसे चोटी एकाई हो सकती है जिसमें हम कर्म करके उनके फलों को भोगते हैं या जिसे महसूस करके अपने आने वाले भविश्य को आकार देते हैं प्रते किस्पिन साइकल में इस्तमाल हुई उर्जा फिर से समय में वापस चली जाती है और साथ ही समय के इन दो बिंदूओं के बीच घटी कोई अच्छी बुरी घटना हमारे कर्म और इन कर्मों के हम पर पड़े प्रभाव की एक छवी को भी साथ ले जाती है यानिगी समय के छोटे से हिस्से में किसी परणाम की चेतना की एक छवी या डुप्लिकेट कॉपी प्रत्य किस्पिंट साइकल में इस्तिमाल हुई उर्जा में इंप्रिंट होकर समय में वापस लोटती है हमारे जीवन से जुड़ी एहम जानकारी लिए उर्जा के ये नन्य नन्य पैकेट्स, क्लिपिंग्स कहलाती है हमारे सनातन धर्म में या अन्य लगबग सभी धर्मों और सब्दिताओं में आत्मा को अखंड माना गया है यानि जिसके टुकडे ना किये जा सकते हो हाला कि ये पूरी तरह सत्य है पर इसका जो अर्थ हमने निकाला है वे पूरी तरह सत्य नहीं है हम आत्मा के टुकडे होने को कुछ इस तरह देखते हैं जबकि वास्तविक्ता में ये है ऐसा ये भूतकाल है ये वर्तमान और ये भविश्यकाल ये कागज लगातार भविश्यकाल से वर्तमान में और वर्तमान से भूतकाल की ओर जा रहा है जो आपके वर्तमान को लगाता गतिशील रखकर आपकी चेतना का निर्मान कर रहा है यहां ना तो आपको यह पता चल सकता है कि कितना कागस भविश्य में बचा है और ना यह कि पीछे भूत काल में यह कागस कहां जा रहा है जो कुछ भी आप जानते हैं वे है या वर्तमान जिसमें आपकी चेतना आपको जीवन का एसास करा रही है इसे constant flow of consciousness कहते हैं यानि चेतना का नियत प्रवाह चलिए इसे एक उधारन से समझते हैं मान के चलिए एक गनर अपनी पूरी loaded gun के साथ सामने एक target पर निसाना लगाता है अब कल्पना कीजिए ये target एक जीवन है जिसकी चेतना को बनाए रखने के लिए प्रतिक 60 second में एक fire की आवशिकता है जब तक गनर के पास bullet है ये परणाम अपनी चेतना से जीवन को महसूस करता रहेगा लेकिन bullets के खतम होने पर अगले 60 second के बाद ये जीवन म्रत हो जाएगा यहाँ ये target हमारी चेतना ये bullets वो energy है जो हमारी चेतना को बनाए रखने में मदद रखती है और ये 60 seconds का time period एक spin cycle है जो दिखाता है कि हमारे अंदर मौजूद उर्जा लगातार हमारी चेतना को बनाए रखकर जीवन के प्रभा का एसास कराती है इसे ही चेतना का नियत प्रभा कहते हैं इस उधारन से हम समझ सकते हैं कि जो चीज अखंड है वे है हमारी चेतना ना कि इस magazine में से एक एक कम होती bullets की तरह हमारी energy प्रते किस्पन cycle से निकलती इन clipping's को समय में फिर से एक नया जन्म लेने के लिए एक विसेश सिस्थान मिलता है और यह इस्थान ते होता है प्रते क्लिपिंग की time speed जो बताती है कि एक clipping किस प्रकार की information लिये हुए है समय प्रते क्लिपिंग को उनकी time speed की अनुसार अलग-अलग groups में डिवाइट कर देता है जिनें information group कहते हैं एक high speed information group में वे clipping's महुंसती हैं जिसमें मौझूद information भविश्य को सबसे ज़्यादा प्रभावित करेंगी और बेशक इन्हें प्राप्ट करने वाला व्यक्ति आने वाले भविश्य में बहुती उचाईयों को छुएगा तो दूसरी तरफ low speed information group में वे सभी information होंगी जो आज के वर्तवार को बनाए हुए हैं जिनें प्राप्ट करने वाले दुनिया के लगबग 90 प्रतिशत लोग होते हैं प्रतिक information group में पहुँचने वाली प्रतिक clipping अपने पास मौझूद information के सबसे अच्छे अगले क्रमानुगत रूप को लिए दूसरी clipping में मौझूद information से जुड़ती है जिनें successive clippings कहते हैं यहां क्रमानुगत से हमारा मतलब है कि नहीं दो अधूरी चीजों का एक साथ जुड़कर एक ऐसी चीज में बदलना जिसका एक मतलब निकलता हो फर एक्जामपल मान के चलिए यह अक्षर clippings हैं अब इन सभी को किसी एक शब्द में बदलना हैं जिसका वास्तिक दुनिया में कुछ ना कुछ मतलब निकलता हो तो प्रते क्लिपिंग यह अक्षर अपने अगले क्रमानों का दूरूप लिए अगले अक्षर से जुड़ने लगते हैं जिससे यह सभी ऐसे शब्द की रजना कर पाएं जिसका कोई मतलब निकल सके ठीक इसी तरह यह successive clippings अपनी अगली successive clippings से जुड़ती हुई मानव की चेतना के लिए ज़रूरी सभी जानकारियों का निर्माड करती हैं इसे consolidated energy group या CEG कहते हैं ऐसे प्रते ग्रुप को तैयार करने वाली लगबख सभी clippings अलग-अलग time period पर अलग-अलग व्यक्तियों के spin cycle से आजाद हुई वे उर्चा के नन्ने नन्ने समूम होते हैं जिनमें मौझूद information मिलकर पूरी तरह एक नई चेतना का निर्माड करते हैं जहां से एक नया मानव जन्म लेगा समय में यह इस्तान जो एक परड़ाम का जन्म स्तान दिखाता है ORT या origin of result in time कहलाता है यानिकि यहां जन्मा कोई वक्ती या जिस वक्ती को या चेतना मिलेगी वो हजार वक्तियों के दुआरा पैदा की गई जानकारियों मैं सबसे बेस जानकारिये लेहोंगी जो उसके वर्त्मान के अन्कूल मना सकी इस वज़े से हम मैंसे लगब 90% लोगों को पिछले जर्म से जुड़ी याद हैं याद नहीं रहती क्योंकि हमारा जर्म किसी एक व्यक्ति का पुनर जर्म ना होकर हजारों व्यक्तियों के छोटे छोटे पलों या इस्पिन साइकल से मिलकर एक संउप्त नई जीवन के रूप में होता है किन्तु 6-10 प्रतिश्य लोग जिने अपने पिछले जर्म से जुड़ी बाते याद रहती हैं या जिनका पुनर जर्म होता है उन्हें मिलने वाली इस ओरजा में अधिकतर क्लिपिंगs हजारों व्यक्तियों से ना कर किसी एक ही व्यक्ति की होती है जिस से नया जर्म लेते व्यक्ति की चेतना का निर्मार उनी इनफॉमेशन पर होता है जो पिछले जर्म में सक्रिये थी और फलसरूप उसे पिछले जर्म से जुड़ी बातें, घटनाएं, द्रश्य, जिस्ते, याद आते हैं पर इनमें सबसे एहम याद होती है अपनी मृत्यू के वो अंतिम छण वो छण जहां मृत्यू बड़ी तेजी से हुई हो फर एक्जामपल किसी सड़क दुरगटना में किसी की मृत्यू होना या किसी का आत्म हत्या करना और यही वे वज़े भी है कि क्यों किसी का पुनरजन होता है यदि हम एक सादरन जीवन जीते किसी व्यक्ति के जन्म और उसकी मृत्यू के बीच का ग्राप देखें तो पाएंगे एक कॉंस्टेंट गती से नीचे जाती रेखा और इसका कारण है उस व्यक्ति की दो स्पिन साइकल के बीच समय का अंतर जैसा यहाँ है एक दिन इस एक दिन के अंतराल से प्रते क्लिपिंग की टाइम स्पीड में हमारे कर्मों के अनुसार परवरतन आता है यानि कि हो सकता है कि पिछले दिन आज़ाद हुई क्लिपिंग हाई स्पीड इंफॉमेशन ग्रूप में पहुँची हो यानि कि हो सकता है कि आपके गुजर चुके जीवन से निकली हजारों क्लिपिंग अब शायद एक नए जीवन का हिस्सा हो इससे ब्रहमान की उर्जा पूरी तरह संतुलित रहती है लेकिन तेजी से होती मृत्यू के कारण उसके जीवन का ये ग्राब बड़ी तेजी से मृत्यू की ओर भड़ता है इस बदलाब से उसकी उज़ा तेजी से घटने लगती है जिससे उसकी स्पिन साइकल का टाइम पीरिड जो कुछ देर पहले एक दिन था वह अचानक इस बदलाब से एक मिनिट या उससे भी कम पर आ जाती है तेजी से आजाद होती इन सभी क्लिपिंग्स के बीच समय का मामुली सा अंतर होने की वज़े से उनकी टाइम स्पीड लगब एक समान रहती है और टाइम स्पीड एक समान रहने के कारण ये सभी क्लिपिंग्स एक साथ किसी एक information गृप का हिस्सा बनती हैं और यदि वहाँ किसी का जन्म हो रहा हो यह होने वाला हो तो नई जन्म लेने वाले वेक्ति को ये सभी क्लिपिंग्स स्रंकला बद तरीके से उसकी चेतना के रूप में प्राप्त होंगी और फलसुरूप वेगती अपने पिछले जन्म से जुड़ी यादों को महसूस कर सकेगा पर क्योंकि उसका जन्म एक नए O.R.T. बिंदू से हुआ है तो उसके जीवन के रास्ते उस रास्ते पर मिलने वाले परडाम, रिष्टे नाते, उसका भाग गए पूरी तरह पिछले जन्म से अलग होगा तो उसकी चेतना या जिसे हमारी थ्योरी ने नाम दिया है Path Information Index पिछले जन्म से आई इन सभी स्रंकला बद Information को उसके आज के वर्तमान के अनकूल बनाने के लिए मोडिफाय या परवर्तित करने लगती है इसी परवर्तन के प्रभाव के कारण उस व्यक्ति को पिछले जीवन की यादे याद आती है जो की समय के साथ साथ दुन्दली पढ़ने लगती है हलांकि यह हो सकता है कि पिछले जन्म से आई Information के प्रभाव से इस जन्म में वे उन्ही परणामों या उसी लक्षे की और भड़े जो लक्षे पिछले जन्म में था पर उसे पाने का तरीका पिछले जन्म की तुलना में पूरी तरह से अलग होगा पुनर जन्म का यह चक्र सरफ एक ही परसिती में पूरा होता है कि आज़ाद होती ये सभी क्लिपिंग्स कम से कम समय में एक नए C.E.G. का अगला क्रमानों का दूप में हिस्सा बन पाएं जहां या तो नया जन्म हो रहा हो या होने वाला हो ऐसा ना होने पर समय धीरे धीरे इन सभी क्लिपिंग्स के बीच समय का अंतर बढ़ाने लगता है जो हमारे केस में है एक दिन ये अंतर उसी क्लिपिंग्स में बढ़ता है जिस क्लिपिंग्स आज़ाद होई थी तो इस तरह किसी हाथसे में मृत व्यक्ति या आत्मत्य करने वाले व्यक्ति की उर्जा कुछ समय तक वहीं रह सकती है जहां उसकी मृत्य हुई हो जैसे जैसे क्लिपिंग्स के बीच समय का अंतर सामाना होता जाता है वे अपने अपने इंफॉमिशन ग्रुप में नई सीजी के साथ जुड़कर नई जीवन का रूप लेने लगती है और यही वे कारण भी है कि क्यूं प्रतेक हाथसे में मृत्व्यक्ति का पुनरजन नहीं हो पाता खुद्रत के एवलूशन के तरीके या क्रम विकास में नई जानकारियों को अगली पीड़ी तक पहुचाना है ना कि पिछली जानकारियों को बिना किसी बदलाब के पुनरावर्ती करना या पुनरजन करना पुनरजर्म तो मात्र समय में एक सक्रासा रास्ता है जहां कुछ जानकारियां समय की गती से छेड़ चाल करके चुपचाप बिना किसी सूचना के फिर से नई जीवन के रूप में अवत्रित होकर पुनरजर्म की एक छोटी सी वास्तविक्ता को साकार करती है एक नए जीवन की कहानी के रूप में वो कहानी जो किनी कारणों से अधूरी रह गई थी वक्त ये बीते पन्ना पर